Hello friends, Vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जो लोग intelligence bureau ACIO, ठीक है, एग्ज़ाम की की काफ़ी दिनों से वेट कर रहे थे कि उसका notification कब आएगा, तो उन लोगों के लिए यहाँ पे बहुत ही बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है, क्योंकि आयोग ने एक notification जारी किया है जिसके तहत उन्होंने नई वैकेंसी निकाली है और लगभग 2000 पदों के लिए यहाँ पर वैकेंसी है। ठीक है, 2000 पदों, टोटल पोस्ट कितनी है? 2000। तो उसी के बारे में आज की वीडियो में हम लोग पूरी विस्तार से बात करेंगे कि इसमें प्रमुख बातें क्या हैं, जो भी प्रमुख चीज़ें हैं, जो भी एक एग्ज़ाम के लिए होनी चाहिए, जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं, वो सारी आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे स्टेट गवर्नमेंट या या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट से संबंधित जो भी न्यू वैकेंसी निकलेंगी या फिर आईबी से संबंधित जो भी जानकारियाँ होंगी वो आपको समय समय पर मिलती रहेंगी। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसमें प्रमुख बातें क्या हैं। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए, ministry of home affairs, government of India, ठीक है। Online application are invited from Indian nationals for direct recruitment to the post of assistant central intelligence officer grade two, ठीक है। यहाँ पे ACIO का यहाँ पे दिया गया है। डिस्क्रिप्शन ऑफ पोस्ट इसमें देखिए ACIO सेकंड, ठीक है। Classification general central service group C, non gazetted non ministerial, ठीक है। नंबर ऑफ अप्रॉक्स वैकेंसीज कितनी है, अनरिजर्व की है नौ सौ नवासी, nine eighty nine E W S, ठीक है। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की है एक सौ तेरह, ओ बी सी चार सौ सत्रह, एस सी तीन सौ साठ, एस टी एक सौ इक्कीस और टोटल कितनी है दो हज़ार वैकेंसी, ठीक है। तो टोटल टू थाउजेंड वैकेंसीज यहाँ पे हैं। यहाँ पे आगे देखिए पे स्केल कितना है, लेवल से ग्रेड पे यहाँ पे सेवन लगेंगे, ठीक है। यहाँ पे चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक, ठीक है। Forty four thousand nine hundred से one lakh forty two thousand four hundred, ठीक है, इतना यहाँ पर ग्रेड पे है, इनका ग्रेड पे है सेवन, ठीक है। यहाँ पे special security allowance two twenty percent है। इन सब चीज़ों को बाद में देखेंगे, जो मेन चीज़ें हैं उनको देख लेते हैं। यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए आपके पास, graduation of equivalent from a recognised university, ठीक है। ग्रेजुएशन या उसके समकक्ष कोई भी डिग्री आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद नॉलेज ऑफ कंप्यूटर्स, कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए आपके पास, ठीक है, कंप्यूटर स्किल्स होनी चाहिए। एज लिमिट है अठारह से सत्ताईस, नॉर्मल जो अनरिजर्व लोग हैं उनके लिए यहाँ पर अठारह से सत्ताईस होनी चाहिए, मिनिमम अठारह और मैक्सिमम सत्ताईस। और इसके अलावा देखिए upper age limit is relax relaxable by five year for S C S T, S C S T को पाँच साल का यहाँ पे रिलैक्स रिलैक्सेशन मिलेगा और and by three years for O B C का, O B D, O B C वालों को तीन साल का, मतलब कि जो अठारह से सत्ताईस ईयर यहाँ पर एज लिमिट रखी गई है, और जो एस सी एस टी है उनको सत्ताईस नहीं thirty two years, thirty two years अगर उनकी है अठारह से थर्टी टू, तो वो लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग ओबीसी के कैंडिडेट हैं, ओबीसी के कैंडिडेट के लिए अठारह से तीस, ये इनकी एज लिमिट है। इसके अलावा देखते हैं ठीक, upper age limit is relaxable for departmental candidate up to forty years, ठीक है, जो डिपार्टमेंटल लोग हैं उन लोगों के लिए चालीस साल है अधिकतम आयु सीमा, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं, आगे देखते हैं, जो प्रमुख बातें हैं सिर्फ उन्हीं को बात करेंगे। यहाँ पे देखिए वैकेंसी कहाँ, किन किन शहरों के हिसाब से, किन प्रदेशों में, किन शहरों के लिए यहाँ पे है, वो यहाँ पे दिया गया है, ये आप लोग देख लीजिएगा बाद में, ठीक है। मेन चीज़ें हैं उनको हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन का यहाँ पे बताया गया है कि किस तरीके से यहाँ पैटर्न दिया गया है, किस तरीके से एग्जाम होगा। तो ये देखिए डिस्क्रिप्शन ऑफ एग्जामिनेशन, टाइम्स, यहाँ टाइम दिया गया है और marks. Tier one exam only online mode, ठीक है। टीयर वन में क्या होगा, hundred objective type multiple choice questions divided into five parts containing twenty questions, ठीक है। टोटल सौ क्वेश्चन हो गए ऑब्जेक्टिव टाइप मल्टीपल चॉइस, और पाँच पार्ट में वो डिवाइड होंगे, और प्रत्येक जो पार्ट होगा वो बीस नंबर का होगा, मतलब बीस पंचे सौ, हंड्रेड मार्क्स का होगा, ठीक है। पहला होगा रिटन एग्जाम, एग्जामिनेशन है, इसमें देखिए, ठीक है, जनरल अवेयरनेस ट्वेंटी नंबर की होगी, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड ये भी twenty number, numerical analytics, logical ability and reasoning ये भी ट्वेंटी, इंग्लिश लैंग्वेज ये ट्वेंटी नंबर का, और जनरल स्टडीज़ ट्वेंटी ट्वेंटी ये हो गए सारे। तो यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स का ये आपका टीयर वन हो गया, ठीक है। टीयर वन में आपके हंड्रेड मार्क्स का ये हो गया, और आपको टोटल एक घंटा समय दिया जाएगा, एक घंटे में आपको सौ क्वेश्चन करने होंगे, तो काफ़ी कम समय है उस हिसाब से, एक घंटे के अंदर साठ मिनट में सौ क्वेश्चन। इसके बाद है टीयर टू में देखिए descriptive type paper of fifty marks, ठीक है, फिफ्टी मार्क्स का यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, इसमें essay thirty marks and English comprehension and precis right writing twenty marks, ठीक है। तीस नंबर की इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन एंड प्रीसेस एसे होगा तीस नंबर का, और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन होगा आपका ट्वेंटी नंबर, तो टोटल फिफ्टी नंबर्स का होगा। और ये भी, इसमें भी आपको एक आवर वन आवर दिया जाएगा और फिफ्टी नंबर्स का होगा, तो मतलब आपका वो ग्रैंड टोटल जो है वो वन फिफ्टी बनेगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये भी दिया गया है कि इसका कट ऑफ के बारे में भी दिया गया है। Note candidates appearing in interviews may be subject to psychometric aptitude test which will be a part of interview, ठीक है। इसके बाद सिलेक्शन ऑफ कैंडिडेट्स किस तरीके से होगा, the candidate has to appear in tier one at one of the three centre allotted to him her out of his choice of three cities, ठीक है। आपको जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको तीन चॉइस दी, तीन सेंटर दिए जाएँगे, आप अपनी चॉइस के हिसाब से इनको फिल कर दीजिएगा, ठीक है। There will be negative marking, negative marking के बारे में यहाँ पे बताया गया वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग होगी, ठीक है। अगर एक नंबर का क्वेश्चन है तो आपका पॉइंट टू फाइव नंबर उसमें निगेटिव मार्किंग में कटेगा। For each wrong answer no marks would be awarded for an unattempt questions. In order to the achieve quantitative selection and recruit the best available talent there would be the cut off marks. देखिए देखिए यहाँ पर टीयर वन का यहाँ पे कट ऑफ भी दिया गया कि आउट ऑफ हंड्रेड, हंड्रेड में कितना आपको कम से कम निकालना ही है एज अंडर अनरिजर्व्ड को, ठीक है, यूआर कैटेगरी के लिए यूआर कैटेगरी के लिए है थर्टी फाइव, ठीक, ओबीसी के लिए है थर्टी फोर, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस दोनों के लिए, ईडब्ल्यूएस दोनों के लिए थर्टी फोर है। इसके अलावा एससी एसटी के थर्टी थ्री है, एससी एससी और एसटी का है थर्टी थ्री। इसके अलावा ठीक है, और all ex serviceman would be, क्या लिखा है यहाँ पे, थोड़ा सा थोड़ा सा वो है, इन their own category, ठीक है। तो जो एक्स सर्विसमैन है उनके लिए वो जो जिस कैटेगरी में वो आते हैं, जैसे अनरिजर्व में आते हैं तो उनका थर्टी फाइव होगा, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में है तो थर्टी फोर होगा, एससी एसटी में थर्टी थ्री, ठीक है। तो आज की वीडियो में जितनी भी प्रमुख बातें थी वो हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस कर ली हैं। और अगर आप लोगों को कोई फिर भी अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है, कोई चीज़ आपके मन में अभी सवाल है, तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक तथा शेयर जरूर करें। धन्यवाद।